क्या किसी ने आपको कभी को कुछ याद करने के लिए कहा है? इसका मतलब है कि वह सोचता होगा कि आप इसे भूल न जाएं। आप ये जानकर विश्वास नहीं करेंगे कि दुनिया के अधिकांश लोग कुछ ऐसे चीज़ों को भूल गए हैं जो स्वयं ईश्वर ने हमें याद रखने के लिए कहा था। क्या आप विश्वास करेंगे? अगर हमें याद है तो हमारे अति व्यस्त, अति पीड़ित और अति चिंतित समाज की वजह से है। मैं बताना चाहूंगी कि परमेश्वर क्या चीज़ रखने हमें कहता है। इस Bible की भविष्यवाणियों को प्रकाशित अध्ययन के द्वारा करूंगी। एक अंतर्राष्ट्रीय महामारी का उदय, कोरोना वायरस के बारे में ब्रेकिंग न्यूज, वैश्विक राजनीति का ध्रुवीकरण, कुप्रबंधन और भ्रष्टाचार, अत्यधिक विनाशकारी प्राकृतिक आपदाएं, ऑस्ट्रेलिया में झाड़ी की आग दुनिया भर में आने वाली हो सकती है कि एक चेतावनी है। इसका क्या मतलब है? भविष्य में क्या है? अनलॉक अनलॉक Bible भविष्यवाणी में जना जवाब के लिए एक यात्रा पर अंतर्राष्ट्रीय वक्ता Cami Oetman के साथ शामिल हूँ। दुनिया भर में अपनी यात्रा में वह वास्तविक जीवन के संघर्षों का सामना करने के लिए सामने आई, लेकिन इस यात्रा के बीच में उन्हें वह आशा के चमत्कार मिले हैं। Bible भविष्यवाणी कैसे पहले से तेजी से पूरी होती जा रही है। मेरा नमस्कार, मेरा नाम Cami, मैं आपका स्वागत करती हूँ मित्रों। क्या आपको Bible की भविष्यवाणी को खोलकर आशीष मिली? मुझे आशा है आपको मिली होगी। अपने दोस्तों को बताना ना भूलें। अनलॉ-, Unlocking Bible भविष्यवाणियाँ इस अध्ययन श्रृंखला में जो Bible की महान भविष्यवाणियों को सिखाती है। अत्याधुनिक रूप से विकसित होने के लिए अद्भुत संसाधन खोजने के लिए A W R dot O R G Bible पर जाएं। साथ ही साथ सभी संग्रहित कार्यक्रमों को, कार्यक्रमों को भी देखें। पिछले अध्ययन में हमने सीखा कि परमेश्वर का मार्ग आज्ञा अनंत है और यह इसलिए क्योंकि उसका चरित्र है। परमेश्वर ने दस आज्ञा लिखा ताकि हम भरपूर जीवन का आनंद ले सकें। वह चाहता है कि हमारा चरित्र भी उनके जैसा हो। मेरे लिए वास्तव में दिलचस्प बात यह है कि हालांकि दुनिया में हजारों मानव निर्मित नियम कानून हैं, पर परमेश्वर ने अपने अनंत ज्ञान के द्वारा इसको दस आज्ञा में प्रकट किया। हम देख सकते हैं कि हमारे कई आधुनिक कानून का मूल स्रोत परमेश्वर की आज्ञाओं पर आधारित है, लेकिन आपको आश्चर्य होगा कि परमेश्वर की उन आज्ञाओं में से एक को लगभग पूरी तरह से भुला दिया गया। कल का अध्ययन मार्ग आज रात के विषय के लिए नींव था। मेरे वीडियो चालक दल और मैंने मडागास्कर का दूर दराज गांव माम, मामा सिजिट की चौंकाने वाली यात्रा जैसा आज का अध्ययन आज हम सीखेंगे। मैं आपको याद दिलाना चाहती हूँ कि आप हमारे ऑनलाइन Bible प्रशिक्षकों के साथ चैट करने के लिए नीचे दिए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। हमारे ऑनलाइन Bible स्कूल के लिए साइन अप कर सकते हैं या प्रार्थना अनुरोध डाल सकते हैं, क्योंकि हम आपके लिए प्रार्थना करना पसंद करते हैं।
आइए हम प्रार्थना करें कि हम विश्वास योग्य मुहर का अध्ययन को अच्छी तरह से समझ सकें। स्वर्गीय पिता, दुनिया के राजा, हमारे दिलों के राजा, परमेश्वर पिता, हमें इस अंधेरे दुनिया में आपका वचन से हमें मार्गदर्शन करें, जैसा कि हम विश्वास योग्य मुहर का अध्ययन करने जा रहे हैं। हमें साफ विचार समझने के लिए दिए ताकि हम सत्य को समझ सकें। पवित्र आत्मा के द्वारा आप हमारी अगुवाई करें हर श्रोतागण को, ताकि हम आपको अधिक जानें और आपको हम अधिक प्रेम कर सकें। यीशु के अनमोल शक्तिशाली नाम में आमीन। अब मैं आपके साथ वचन को बताने के लिए प्रभावित महसूस करती हूँ। आपके सामने खड़े होने का मेरा एक इरादा है कि केवल Bible के सत्य को साझा करूं। अब इनमें से कुछ सत्य आपके लिए नया हो सकता है, जैसे मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ। लेकिन मेरे साथ रहें मित्रों, मैं आपसे वादा करती हूँ कि मैं एक ईमानदारी और निष्ठा के साथ कहती हूँ। प्रत्येक विषय के अंत हम चौंकाने वाले इस Bible सत्य के साथ करते हैं, लेकिन कभी-कभी सत्य को चोट पहुंच सकती है और असहज हो सकती है, लेकिन ये कभी भी विश्वासघात नहीं करता या आपको भटकने नहीं देगा। आपको निर्णय लेने के लिए अपनी Bible से उत्तर देखने की आवश्यकता है। इसके अलावा हम आज रात कई Bible पद स्थल से गुजरेंगे, पर कम समय कम समय के लिए हम केवल कुछ लंबे Bible को पद को पढ़ेंगे। इसलिए मैं आपको प्रोत्साहित करती हूँ, इस कार्यक्रम के शुरू होने के बाद आप इसको जांच कर लें। आप वीडियो को रोक सकते हैं और प्रत्येक कविता को पूरा पढ़ सकते हैं। मैं चाहती हूँ कि आप मिलें <laughs> मेमना श्रेक से मिलें। वह कुछ समय प्रसिद्ध हो गया। श्रेक अपने चरवाहे से दूर भटक गया और छह साल के लिए खो गया। वह आश्रय लेने के लिए गुफाओं में छिपा हुआ था। वह अकेला बच गया और इस अलगाव के दौरान उनकी ऊन बढ़ गई और साठ पाउंड तक बढ़ गई। उस पर 27 किलोग्राम अतिरिक्त ऊन है। अधिकांश भेड़ों में लगभग 10 पाउंड या चार, साढ़े चार किलोग्राम का ऊन होता है। श्रेक इतना बोझिल और वजनदार वजनदार था कि उसने अपने भाग के नियमित वजन का छह छह गुना भार उठाया। श्रेक को पता नहीं था कि चरवाहे ने कभी भी उसकी तलाश नहीं की। वह दिन आया जब उसने अपनी खोई हुई भेड़ों को पाया और बचाया। उनके अतिरिक्त बोझ को उतारने के बस कुछ ही पल लगे जो श्रेक ने उन छह सालों में जमा किए थे। दोस्तों, मत्ती ग्यारह अट्ठाईस से तीस में यीशु कहता है, मेरे पास आओ तुम सब जो परिश्रम करते हो और जो भारी बोझ से दबे हुए लोगों, मैं तुम्हें विश्राम दूंगा। तुम मेरा जुआ उतारो, मुझसे सीखो, क्योंकि मैं नम्र और हृदय का दीन हूं, और तुम अपनी आत्माओं के लिए विश्राम पाओगे, क्योंकि मेरा जुआ आसान है और मेरा बोझ हल्का। दोस्तों, चलिए आज के रात अपना बोझ यीशु को डाल दें। बेकार है, ताकि हमारा महान चरवाहा हमें स्वतंत्र करे। आइए हमारे विषय को याद करें। अगर यह सत्य वचन Bible में है तो मुझे विश्वास करना है। अगर यह Bible में नहीं है तो मैं असहमत हूं और यह मेरे लिए नहीं है। क्या आप यह जानकर आश्चर्यचकित होंगे कि परमेश्वर के पास एक विशेष चिन्ह, मोहर चिन्ह है?
जो वह अपने लोगों को देता है। क्या आप जानते हैं कि जब तक किसी व्यक्ति के पास यीशु के लौटने तक का यह चिन्ह नहीं होगा तो वो व्यक्ति परमेश्वर के राज में प्रवेश नहीं कर सकता। मैं चाहूंगी कि हम Bible की आखिरी किताब अंत समय की भविष्यवाणी से शुरू करेंगे। प्रकाशित वाक्य सात एक से तीन में एक शक्तिशाली स्वर्गदूत ने आज्ञा दी कि युद्ध और विनाश की अंतिम हवाएं हम पर तब तक नहीं पड़ेंगी जब तक बहुत कुछ महत्वपूर्ण कार्य पूरा नहीं हो जाता। वह महत्वपूर्ण चीज क्या है? आइए प्रकाशित वाक्य सात एक से तीन पढ़ें। इसके बाद मैंने पृथ्वी के चारों कोनों पर चार स्वर्गदूत खड़े देखे। वे पृथ्वी के चारों हवाओं को थामे हुए थे ताकि पृथ्वी या समुद्र या किसी पेड़ पर हवा न चले। फिर मैंने एक और स्वर्गदूत को जीवते परमेश्वर की मुहर लिए हुए पूरब से ऊपर की ओर आते देखा। उसने उन चारों स्वर्गदूतों के चिंगे पृथ्वी और समुद्र की हानि करने का अधिकार दिया और ऊंचे शब्द से पुकार कर कहा कि जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथों पर मुहर न लगा लें तब तक पृथ्वी और समुद्र और पेड़ों को हानि न पहुंचाना। प्रतीकात्मक भाषा में हवाएं युद्ध, संघर्ष और विनाश का प्रतीक है। स्वर्गदूत कह रहा है कि परमेश्वर पृथ्वी पर विनाश को आने की अनुमति नहीं देंगे जब तक कि उनके लोगों को उनकी मुहर पर छाप नहीं मिल जाती। क्या इस गंभीर संदेश को कहां तक प्रस्तुत किया जा सकता है जिसमें परमेश्वर की मुहर, चिन्ह और निशान के बारे में सच्चाई शामिल है? आइए हम प्रकाशित वाक्य चौदह छह देखें। फिर मैंने एक स्वर्गदूत को आकाश के बीच में उड़ते हुए देखा जिसके पास पृथ्वी पर रहने वालों की हर एक जाति और कुल, भाषा और लोगों को सुनाने के लिए सनातन सुसमाचार था। क्या ही महान काम परमेश्वर ने हमें दिया है। इसलिए तुम जाओ और सब जातियों के लोगों को चेला बनाओ और उन्हें पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम से बपतिस्मा दो। चिन्ह, मुहर और छाप का प्रयोग धर्म ग्रंथ में किया गया है। इन सभी का अर्थ एक है। रोमियो चार ग्यारह, धार्मिकता की छाप की मुहर। एक और उदाहरण, यहेजकेल नौ चार, माथे पर चिन्ह रखो। प्रकाशित वाक्य सात दो और तीन जीवित परमेश्वर के सील के बारे में बोलता है और सेवकों को सील कर दिया जाता। तो मुहर क्या है? कभी-कभी अलंकारिक तरीके से कैसे उपयोग किया जाता है? इफिसियों एक तेरह में कहा गया है, सत्य के वचन को सुनने के बाद आपके उद्धार का सुसमाचार विश्वास करते हुए अपनी पवित्र आत्मा की प्रतिज्ञा के साथ छाप कर दिया गया। इफिसियों चार तीस और परमेश्वर की पवित्र आत्मा को शोकित मत करो जिनके द्वारा आपको छुटकारे के दिन के लिए छाप कर दिया गया है। ठीक है दोस्तों, अब Bible में मुहर के दो आलंकारिक उपयोग किए जाते हैं। सबसे पहले सील परमेश्वर की एक सच्चाई या आवश्यकता के लिए खड़ी हो सकती है। दूसरा, एक मुहर परमेश्वर के स्वामित्व और अनुमोदन का संकेत दे सकती है। प्राचीन समय में एक मुहर का उपयोग स्वामित्व को इंगित करने, वास्तविक इरादे को इंगित करने और प्रामाणिकता को दिखाने के लिए किया जाता है।
परमेश्वर की मुहर जिसको मिलता है सच्चे अनुयायियों के माथे पर इंगित करता है कि हम उनके हैं। माथे पर अपनी मुहर लगाने से हम मसीह के वास्तविकता, विश्वसनीय, प्रमाणिक अनुयायी हैं। मुहर छाप हमें किया गया है का अर्थ है कि हम परमेश्वर की आज्ञाओं को मानने के लिए हम समर्पित हैं, किसी परंपरा या रिवाज के कारण नहीं और न सिर्फ सिर्फ दिखावे के लिए नहीं। मत्ती सात बीस, उनके फलों में तुम उन्हें जान लोगे। हमारे कार्यों से पता चलता है कि हम वास्तव में कितने संबंधित हैं और हम वास्तव में किसकी उपासना करते हैं। सरकारी मुहर में कौन सी तीन चीजें होती हैं? ठीक है, सरकारी मुहरों का उपयोग अधिकारी आधिकारिक रूप से राष्ट्रीय कानूनों की पहचान करने, कानूनी दस्तावेजों को अधिकृत करने के लिए किया जाता है। इस तरह की मुहर को कानूनदाता का नाम देना होगा, इसलिए उसके पीठासीन अधिकारी का नाम, शीर्षक जो राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, राजा और उस क्षेत्र के समान होगा जिसकी वो अध्यक्षता करता है। उसके पवित्र नियम में परमेश्वर की मुहर क्या है? निर्गमन बीस आठ से ग्यारह में दस आज्ञाओं पर चलते हैं। सातवें दिन परमेश्वर तुम्हारा परमेश्वर का एक विश्राम दिन है, क्योंकि छह दिन में परमेश्वर ने स्वर्ग और पृथ्वी बनाया। दस आज्ञा में से चौथी आज्ञा परमेश्वर की मुहर है। आइए देखें कि क्यों। क्योंकि यहाँ नाम परमेश्वर है। यह कहता है तेरा परमेश्वर। सृष्टिकर्ता के रूप में परमेश्वर की उपाधि या कार्यालय, क्योंकि उसने बनाया था और परमेश्वर का क्षेत्र है स्वर्ग और पृथ्वी। चौथी आज्ञा अचूक भाषा में घोषित करता है। वह अधिकार जो दस आज्ञाओं, हमारे निर्माताओं और परमेश्वर की सरकार के अधिकार का समर्थन करता है। प्रकाशित वाक्य स्पष्ट है, हम अपने परमेश्वर की आराधना करते हैं क्योंकि वह हमारा निर्माता और उद्धार करता है। प्रकाशित वाक्य चार दस और ग्यारह बस हमें यही सिखाता है और यही दिखाता भी है। उसकी आराधना करो जो हमेशा हमेशा के लिए रहता है। तुम योग्य हो हे परमेश्वर, महिमा, सम्मान, शक्ति प्राप्त करने के लिए आपने सभी चीजों का निर्माण किया। आपकी इच्छा से वे अस्तित्व में आए और बनाए गए। फिर प्रकाशित वाक्य पांच नौ में यह कहता है कि आप योग्य हैं क्योंकि आप मारे गए थे और हमें अपने खून से परमेश्वर के लिए छुड़ाया। तो परमेश्वर को हमने क्या अधिकार है कि हम उसकी उपासना करें? वह हमारा सृष्टिकर्ता है। ईश्वर ने अपने लोगों को उनके निर्माण और शक्ति के संकेत, मुहर या चिन्ह के रूप में क्या प्रदान किया? आइए हम उन्हें बताते हैं। निर्गमन इकतीस सोलह से सत्रह। ईश्वर कहता है, सब्त के दिन को याद रखने के लिए स्मरण रखो। सब्त को तुम्हारी पीढ़ियों के दौरान सदा की वाचा के लिए, इसका मतलब हमेशा हमेशा की वाचा। यह एक संकेत है मुझे और इज़राइल के संतान के लिए। छह दिनों में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी को बनाया और सातवें दिन उसने विश्राम किया। यहेजकेल बीस बारह कहता है कि इसके अलावा मैंने उन्हें अपना सब्त के दिन भी दिया है, उनके और मेरे बीच एक चिन्ह होने के लिए कि वे जान सकते हैं कि मैं ही प्रभु हूं जो उन्हें पवित्र करता है। परमेश्वर स्वयं ने सबको उनके सृजन शक्ति को याद करने के लिए एक चिन्ह के रूप में दिया। जब मैं इसे पवित्र रखता हूं तो मैं प्रदर्शन करता हूं कि वो मेरे सृष्टिकर्ता और उद्धार करता है। प्रकाशित वाक्य सात में यह महान स्वर्गदूत परमेश्वर की छाप को एक व्यक्ति के, के कहाँ लगाने को कहता है, आइए देखें। प्रकाशित वाक्य सात तीन कहता है कि जब तक हम अपने परमेश्वर के दासों के माथों पर मुहर न लगा दें, क्या यह मुहर हमारे शरीर में साथ साथ लगाया जाएगा? रोमियो सात पच्चीस में कह देखते हैं हम कि हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो। इसलिए मैं आप बुद्धि से तो परमेश्वर का व्यवस्था का परंतु शरीर के पाप की व्यवस्था का सेवन करता हूँ। दोस्तों, सिर मन को दिखता है, जो ब्रेन हमारे शरीर का मुकुट है। एक चीज जो हमें बाकी सृष्टि से अलग करती है वो है सही और गलत के बीच चयन करने और विचार करने की क्षमता, यानी हमारी नैतिकता। मस्तिष्क का एक भाग है जो प्रीफ्रंटल कॉर्टेक्स कहते हैं, उसे नियंत्रित करता है। यह क्षेत्र न्यायिक कार्यों के लिए जिम्मेदार है। यह सोच, तर्क, निर्णय, व्यवहार और भावना का केंद्र है। ललाट लोब इतना महत्वपूर्ण है कि परमेश्वर उस, उस विनती का केंद्र है, उस प्रेयर का, उस प्रार्थना का केंद्र है। हमारे दिमाग में इस क्षेत्र से हमारी क्षमता पूरी तरह से अवगत होना, समझना और विकल्प बनाना यही से होता है। जब हम परमेश्वर के शब्द को रखने के लिए सहमति देते हैं तो हमें चिन्हित किया जाता है या हस्ताक्षर किए जाते हैं हमारे दिमाग में, जिसे माथे द्वारा दर्शाया जाता है। इसे ध्यान दीजिए। स्वर्गदूतों ने शैतान के क्रोध को तब तक दबाए रखा कि जब तक परमेश्वर के लोगों ने उसके छाप के बारे में, उसके छाप को स्वीकार नहीं कर लेता तब तक। अब ये हो रहा है दोस्तों, लोग Bible शब्द के बारे में सीख रहे हैं, इसे स्वीकार करने का फैसला कर रहे हैं। परमेश्वर ने सबको कब बनाया? उत्पत्ति दो एक से चार। उस दिन परमेश्वर आकाश और पृथ्वी को बनाया। सृष्टि के छह दिनों के बाद परमेश्वर ने सातवें दिन सबको बनाया। परमेश्वर ने सब्त को कैसे बनाया? निर्मण, निर्गमन बीस दस, सातवां दिन तेरे परमेश्वर यहोवा का विश्राम दिन है। परमेश्वर ने 24 घंटे का समय से सातवें दिन से सब्त बनाया। यह समय से बना और समय वह है जो प्रभु आपके साथ एक गरम, गरम प्रेमपूर्ण मित्रता विकसित करने से होता है। वह मुझे अपने अमूल समय के 24 घंटे प्रदान करता है, इसलिए वह और मैं करीबी दोस्त बन सकते हैं। यह विवाह की तरह है, यह तब तक सफल नहीं हो सकता जब तक कि साथी एक साथ नहीं बिताती। जब मैं अपना समय एक साथ प्राथमिकता नहीं बनाऊंगा तब तक प्रभु के साथ मेरा संबंध सफल नहीं होगा। शैतान सबके सत्य से घृणा करता है क्योंकि आपको परमेश्वर के साथ एक अच्छे संबंध के बिना बचाया नहीं जा सकता। प्रभु को जानना और प्यार करना। आप देखते हैं सभी रिश्ते समय के संदर्भ में निर्मित होते हैं। शादी का क्या होता है जब पति पत्नी क्वालिटी टाइम बिताना पसंद करते हैं, दोनों अलग, वे दोनों अलग अलग होने लगते हैं, तो एक दूसरे के साथ समय बिताना, करीब रहने के लिए समय सम, बनाने की जरूरत है। हमें काम में व्यस्त रखना चाहता है कौन? शैतान, और तनाव में रहता है, इसलिए हमें परमेश्वर के साथ समय नहीं दे पाते। ईश्वर ने हमारे दिमाग को उसी पर केंद्रित करने के लिए समय का तत्व क्यों चुना?
उसने हमें पैदा किया, उसके साथ संगति जिसके समय की आवश्यकता है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से इतना प्यार किया कि उसने अपने इकलौते बेटे को दे दिया, ताकि जो कोई इस पर विश्वास करे वो नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए, ताकि इस धरती पर उसके साथ हमारा आमना सामना समय बिता सके। परमेश्वर के साथ एक साथ समय बिता के बढ़कर और कुछ भी बड़ा नहीं है दोस्तों। परमेश्वर ने सृष्टि के तीन काम किए जो सातवें दिन को विशेष बताते हैं, उत्पत्ति दो, दो और तीन। और सातवें दिन परमेश्वर ने अपना काम समाप्त किया और उसने किया था, और उसने सातवें दिन विश्राम किया अपने सभी कार्य जो उसने किए थे। फिर परमेश्वर ने सातवें दिन को आशीर्वाद दिया, इसे पवित्र किया। पवित्र करने का मतलब पवित्र उपयोग के लिए करना है। 24 घंटे की अवधि के बाद 24 घंटे की शाब्दिक अवधि को दुनिया के परमेश्वर उसके द्वारा पवित्र बना दिया गया। जब ईश्वर कुछ आशीर्वाद देता है तो कितने दिनों के लिए? एक साल, एक दशक, एक सदी? पहला इतिहास सत्रह सत्ताईस में हम इसका हमें जवाब देता है कि यह आपके आगे हमेशा के लिए जारी रह सकता है, क्योंकि आपने इसके आशीर्वाद इसे आशीर्वाद दिया है। हे परमेश्वर, और यह हमेशा के लिए धन्य हो जाएगा। परमेश्वर ने सबत किसके लिए बनाया था? मरकुस दो सत्ताईस, यीशु ने कहा सत मनुष्य के लिए बना है और सब के, सब के लिए मनुष्य नहीं। यदि आप इसके बारे में सोचते हैं, आदमी छठे दिन बनाया गया और सप्त के दिन सातवें दिन आदमी के लिए बनाया गया। क्या सप्त केवल यहूदियों के लिए बना था? जब परमेश्वर ने सप्त बनाया तो कोई भी यहूदी या अन्य जाति नहीं था, केवल मानव जाति थी। परमेश्वर ने आदम और उसके सभी वंशज के लिए सप्त बनाया, जिसे आप और मैं शामिल हैं। आइए देखें कि सीनै पर्वत पर मूसा ने से पहले परमेश्वर की आज्ञा कैसे थी। हम निर्गमन सोलह में पाते हैं कि इजरायली मिस्र से निकल गए और अब जंगल में भटक रहे हैं। भोजन की, की कोई आसान पहुंच नहीं था, वे भूखे थे, इसलिए परमेश्वर के पास मदद करने के लिए वे रोए। बदले में परमेश्वर ने निर्गमन चौदह सोलह चार में वादा करता है, उन्हें मन्ना या स्वर्ग से मीठी मीठी रोटी प्रदान करा, जिसे वो छह दिन इकट्ठा करेंगे। लेकिन पांच आयत में परमेश्वर कहता है कि छठे दिन, जिसे तैयारी दिवस कहा गया, उन्हें दी गुना इकट्ठा करने को कहा गया। बाद में पच्चीस और छब्बीस में परमेश्वर ने चेतावनी दी कि सातवें दिन खेतों में पाए जाने वाला कोई मन्ना नहीं होगा जो सबत है। और आयत तीस हमें क्या बताती है? क्यों सातवें दिन को विश्राम करके क्यों पवित्र रखा गया? मन्ना स्वर्ग से गिरने की कहानी हमें दिखाता है कि परमेश्वर के लोग सिनाई पर्वत पर आज्ञा पाने से आगे ही सत को पवित्र रखना जानते थे। बाद में निर्गमन बीस अध्याय में पाए गए। अब देखते हैं कि जब तक ये अनुस्मारक था, परमेश्वर ने पत्थर की पट्टी पर लिखा, रेत या कागज के टुकड़े टुकड़े पर नहीं। उनका हमेशा आज्ञा युगानुयुग के लिए है। निर्गमन बीस आठ, सप्त के दिन को पवित्र रखने के लिए स्मरण रखना, ये एकमात्र ऐसी आज्ञा है जो इस शब्द के साथ शुरू होती है, क्योंकि परमेश्वर जानता था कि लोग भूल जाएंगे। फिर सवाल ये उठता है कि सातवें दिन पवित्र रखने के लिए मनुष्य को परमेश्वर की मूल आज्ञा को भूलने का क्या कारण हो सकता है? परमेश्वर ने पहले ही जान लिया था कि जैसा हम कल रात अध्ययन कर रहे थे कि शैतान परमेश्वर की आज्ञाओं के साथ बदल डालेंगे और परमेश्वर उसे हमें वापस लाने की आवश्यकता बताई। हमें यह जानना चाहिए कि क्या दस आज्ञा जो सब्त को अनिवार्य बताती है, क्या क्या भी बदली गई? जब यीशु ने परमेश्वर के नियम को अंत करने का इल्जाम लगाया तो उसने लूका सोलह सत्रह में स्पष्ट किया, स्वर्ग और पृथ्वी को टालना आसान है, व्यवस्था एक भी बिंदु मिटाना संभव नहीं। मत्ती पांच सत्रह उन्नीस यीशु ने कहा, यह मत सोचो कि मैं भविष्य व्यवस्था की पुस्तकों को लोप करने आया हूँ। लोप करने नहीं बल्कि पूरा करने के लिए आया हूँ, मतलब परमेश्वर की आज्ञाओं को ऊंचा उठाने के लिए। रोमियो तेरह दस नए नियम के पद में कोई आज्ञा का संदर्भ देते हैं, उन्हें प्रेम रखना व्यवस्था को पूरा करना है के साथ जोड़ दे, जोड़ते हैं। ध्यान दें कि नए नियम में यह हमें बताता है कि यीशु और पौलुस प्रेरित किस दिन को पवित्र मानते थे। मुझे पता है कि चलो लूक चार सोलह, फिर वो नासरत में आया जहां वो पला पला बढ़ा था, पला पोसा गया था और अपनी रीति के अनुसार वो सप्त का दिन आराधनालय में चला गया। यीशु सप्त का दिन को पालन किया। आइए हम प्रेरित प्रेरितों के काम सत्रह दो पर देखें। पौल यीशु के मरने की बात आता है और यीशु का स्वर्ग उठा लिए जाने के बाद पौल हमें बताता है कि वो क्या कर रहा है। जैसा कि उसका रिवाज था, पौल उसके पास गया और तीन सबत तक उसके साथ शास्त्रों के साथ तक वितर्क करता रहा। प्रेरित और अठारह चार और वह पौल वाद विवाद करके सबत और यहूदी और यूनानियों दोनों को समझाते रहे। आप देखते हैं कि सब उस सबके लिए है और पौल इसे खुद रखे रहे था। ये जानकर आपको आश्चर्य होगा कि यीशु की मृत्यु के बाद भी उनके अनुयायी ने सप्त के दिन परमेश्वर का सातवां दिन को पवित्र रखा था। जब भी इस पर संदेह करो कि क्या करें, जवाब के लिए यीशु ने जो किया उसी को ही करो। यीशु सभी चीजों में हमारा उदाहरण है, जैसे कि सत पालन। पहला पत्र दो इक्कीस में हम पढ़ते हैं, क्योंकि मसीह भी हमारे लिए दुख उठाने आया, हमें एक उदाहरण दिया, आपको उसका अनुसरण करना चाहिए। यह जानकर कि यीशु ने सत का पालन व्यक्तिगत रूप से प्रभावित किया, उसका पालन करना चाह, चाहती हूँ क्योंकि वह मेरा प्रभु मेरा उद्धार करता है। इसलिए अगर उसने सबको रखा है तो क्या भी मैं रखूंगी या क्या मैं रखूंगा? अन्य जाति जो कम मसीही बन गए थे वे सबको रखे। प्रेरितों के काम तेरह बयालीस चौवालीस में यह हमें बताता है। इसलिए जब यहूदी आराधनालय से बाहर गए, अन्य जातियों ने पौल से विनती की कि उन्हें अगले सप्ताह के दिन प्रचार किया जाए। पौल और बरनबास ने उन्हें जारी रखने के लिए राजी किया और अगले सब्त के दिन लगभग पूरा शहर एक साथ आया परमेश्वर का वचन सुनने के लिए। ध्यान दें, ये घटना यीशु के मरने के बाद की है और स्वर्ग उठा ले जाने के बाद क्या था, ये समझना हमारे लिए बहुत जरूरी है दोस्तों कि Bible इन तीन दिनों की पहचान कैसे करती है। इन तीन दिनों में घटनाक्रमों का क्रम इस तरह से चलता है। शुक्रवार जो सप्ताह का छठा दिन था, वह दिन था जिस दिन यीशु मसीह की मृत्यु हुई थी, जिसे Bible में क्या बताता है, तैयारी का दिन कहा गया, तैयारी का दिन कहा जाता है। अगले दिन सप्ताह का सातवां दिन होता होगा। Bible इस सब इस सब कहता है।
यीशु ने शनिवार को सप्त के दिन कब्र में विश्राम किया और फिर अगले दिन जो सप्ताह का पहला दिन होगा, यीशु जी उठा। Bible इसे रविवार कहता है। सप्त की पहचान स्पष्ट है। सब साप्ताहिक चक्र का सातवां दिन और जिस दिन को हम शनिवार कहते हैं। कई मसीहों ने कहा, लेकिन हम रविवार को उपासना करते हैं पुनरुत्थान के सम्मान में। ठीक है, मसीह ने हमें पुनरुत्थान का प्रतीक दिया। हाँ, यह सच है। यीशु क्या कहता है? उसके पुनरुत्थान का उत्सव है। रोमियो छह तीन और चार। क्या आप जान ही जानते कि हम में से जितने ने मसीह यीशु में बपतिस्मा लिया, उसकी मृत्यु पर बपतिस्मा लिया गया? फिर से हम उसके साथ मृत्यु में बपतिस्मा के माध्यम से दफनाए गए, जैसा कि मसीह मृत्यु को में से उठाया गया और फिर पिता की महिमा से यहां तक कि हमें जीवन में नएपन में चलना चाहिए। दफनाया गया, पुनर्जीवित किया गया। हम बपतिस्मा लेते हैं दोस्तों, हम नए जीवन जीने के लिए एक पानी के कब्र से आते हैं। बपतिस्मा पुनरुत्थान का नया नियम है, इसमें कोई शक नहीं कि मसीह का पुनरुत्थान एक महत्वपूर्ण घटना थी और ऐसा कि उसका जन्म, उसका बपतिस्मा, उसका सूली पर चढ़ना, उसका स्वर्गारोहण था। क्या यीशु के लिए उसके जीवन में महत्वपूर्ण घटना के दिन उनके सप्त के दिन को बदलना तर्कसंगत होगा? यह उत्सुकता है कि इतने सारे मसीह सप्ताह के पहले दिन क्यों उपासना का दिन करके मनाते हैं। यह इस बात का प्रमाण है कि यीशु ने पुनरुत्थान के समय सप्त को नहीं बदला। एक दिन यीशु ने अपने शिष्यों को एक साथ इकट्ठा किया और यरूशलेम के आने के विनाश पर चर्चा किया। मत्ती चौबीस बीस यीशु कहता है कि प्रार्थना करें कि तुम्हारे सर्दियों में सप्त के दिन ना भागना पड़े। क्यों? क्या है इसका मतलब? यीशु ने अपने शिष्यों से क्यों कहा कि प्रार्थना करो कि तुम्हारा भागना सप्त के दिन ना हो? अगर वे यीशु ने सबको खत्म ही किया होता तो ये बिल्कुल भी कोई मतलब नहीं होता। उसने ऐसा क्यों कहा? आप देखिए, अगर वे सब एक जगह एक साथ सप्त के दिन उपासना कर रहे थे और रोमन सेनाओं ने शहर पर हमला कर दिया तो क्या होगा? रोमन सेनाओं ने उन्हें नष्ट कर दिया होगा। यरूशलेम को सत्तरवीं ईस्वी में नष्ट कर दिया गया था। ईसा के बाद स्वर्ग में पह, स्वर्ग में पहले ही चढ़ गया था। शुरू से ही परमेश्वर ने सबको अपने लोगों के साथ वाचा के रूप में इस्तेमाल किया। चलिए उसके बारे में सोचते हैं। वाचा या अनुबंध बनाने के लिए कितने लोग होने चाहिए? कम से कम दो। क्या सिर्फ एक पक्ष अनुबंध बदल सकता है? नहीं। क्या हम फिर उसकी स्वीकृति के बिना परमेश्वर के साथ अपनी वाचा बदल सकते हैं? मुझे इसका उदाहरण दें। परमेश्वर पवित्र किया गया मतलब पवित्र कार्य करने के लिए अलग किया गया। जैसे शादी में एक महिला को एक पुरुष के लिए पवित्र किया जाता है। आइए अभी एक शादी समारोह की कल्पना करें। सुंदर दूल्हा एक सुंदर दुल्हन को शादी करने के लिए उत्साहित है, लेकिन जिस महिला को उसने शादी करने के लिए चुना है उसकी छह बहनें हैं। समारोह के बाद वह कार में बेसब्री से इंतजार कर रहा है अपने हनीमून पर जाने के लिए।
यदि उसकी बहन, एक बहन कार का दरवाजा खोलती है और कहती है चलो चले, दूल्हा उसके जवाब में देता है मैंने तुमसे शादी नहीं की, मैंने तुम्हारी बहन से शादी की है। उसका जवाब है इससे क्या फर्क पड़ता है, मैं सात में से एक हूं। दोस्तों, क्या इससे कोई फर्क पड़ता है? हाँ पड़ता है। शादीशुदा जोड़े के लिए यह निश्चित रूप से फर्क पड़ता है। केवल एक ही था जो पवित्र जिसे वो चुना गया था। एक महिला ने दूल्हे को खुद के लिए अलग कर दिया। सभी सात महिलाएं समान नहीं थी, जैसे सभी सम, दिन समान या समान नहीं होते हैं। आइए भ्रमित न हो और सात दिनों में से एक दिन को विशेष समझें। हमारे समाज में प्रभु का दिन सप्ताह के पहले दिन रविवार से जुड़ा हुआ है, क्योंकि जो कोई प्रकाशित वाक्य एक दस में प्रभु का दिन आत्मा में था, कई धारणाएं बनाई गई। यह पद सप्ताह का पहला दिन को प्रभु का दिन नहीं कहता, लेकिन यीशु जानता है कि कौन सा दिन उसका है। आइए हम उसके दिन को प्रभा-, परिभाषित करें। मत्ती बारह आठ मनुष्य के पुत्र सप्त का दिन है, प्रभु है, यहाँ तक कि सप्त के दिन भी। मत्ती दो अट्ठाईस मनुष्य के पुत्र सप्त का दिन का प्रभु है। लूक छह पांच मनुष्य का पुत्र सप्त के दिन का प्रभु है। यशायाह अंठावन तेरह यदि आप सप्त के दिन से अपने पांव को मोड़ देते हैं तो मेरे पवित्र दिन प्रभु के पावन दिन पर खुशी करने से। हम स्पष्ट रूप से देख सकते हैं कि प्रभु का दिन सप्त का दिन है, शनिवार सातवां दिन। सौ से अधिक प्राचीन और आधुनिक भाषाओं में सप्त के सातवें दिन का नाम दिया गया है, जैसे अरबी सपेट में, स्पेनिश सपेदो, स्कोरनी सुबेटा। ग्रह पर अलग अलग भाषाएं बताती हैं। सबत सप्ताह का सातवां दिन है। इंग्लैंड में रॉयल ग्रीनविच वेधशाला और संयुक्त राज्य नौसेना नौसेना वेधशाला के रूप में इस तरह के भरोसेमंद स्रोतों के अनुसार साप्ताहिक चक्र कभी नहीं बदला जाता। आइए हमारे ग्रह के सौरमंडल के बारे में सोचते हैं। हम अपने वर्ष के चक्र को नापते हैं। पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है करती है। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है। दिन पृथ्वी के 24 घंटे के भीतर अपनी धुरी पर घूमता है। लेकिन हम सात दिन का सप्ताह कहाँ से प्राप्त करते हैं? परमेश्वर ने हर दिन के लिए सुबह और शाम करके संबोधित किया है। दोस्तों, Bible में एक दिन 24 घंटे का दिन को शाम से शाम तक मापा गया। तो चलिए स्पष्ट करते हैं शब्द कब शुरू होता है और कब खत्म होता है। मत्ती एक बाईस बत्तीस में माघ शब्द को परिभाषित किया गया है। शाम को जब सूरज अस्त हो गया, सूरज का अस्त होना। लय व्यवस्था तेईस बत्तीस शाम से शाम तक आप अपना विश्राम दिन मनाएंगे। हम देखते हैं शब्द शुक्रवार सूर्यास्त से शुरू होता है। उत्पत्ति एक पांच और उजिया परमेश्वर ने उजियालों को दिन कहा और अंधियारे को रात कहा। इस प्रकार पहला दिन हो गया। जब 24 घंटे की अवधि या दिन के बारे में बात की जाती है तो शाम को हमेशा सुबह से पहले गिना जाता है, इसलिए सब शुक्रवार को सूर्यास्त से शनिवार सूर्यास्त तक मनाया जाता है। आप जो सोचते होंगे कि नया नियम में दस आज्ञा कहाँ है, पर नए नियम में भी है। निम्नलिखित ग्रंथों में हम देख सकते हैं कि यीशु और उनके अनुयायी ने नए नियम में दस आज्ञा लगातार सिखाना जारी रखा।
ध्यान दें कि सबत आज्ञा का उल्लेख, उल्लेख सबसे अधिक है, क्योंकि परमेश्वर चाहता है कि हम उसके महत्व को जानें। पहली आज्ञा मत्ती चार दस में मिलती है दोस्तों। दूसरी आज्ञा पहला यूहन्ना प्रेरितों के काम के कार्य में मिलता है। तीसरी आज्ञा पहला तीमुथियुस में आप देख सकते हैं। चौथी आज्ञा मत्ती, मरकुस, इब्रानियों, कुलुसियों की किताब में मिलता है। दोस्तों याद रखें कि आप हर स्लाइड को थोड़ी देर के लिए रोक कर वापस आ सकते हैं। कृपया आप अपने समय पर अपनी Bible में इन सबको पढ़ें। क्या परमेश्वर की आज्ञाओं को दस सुझाव कहा जाता है? दस सिफारिश या दस अच्छे विचार? दोस्तों अच्छे इरादे से हम कहते हैं कि यह पर्याप्त नहीं है। आप जो सोचते हैं वो सही है, या पादरी आपको जो बताता है वो करना पर्याप्त नहीं है। आपकी आत्मा का उद्धार दांव पर है और आपको अपने लिए पवित्र शास्त्र की खोज करनी चाहिए। हालाँकि आपका अपना विश्वास हो सकता है, आपका अपना पादरी हो सकता है, पर आपका, आपके उद्धार का नियम नहीं। Bible हमें एक निश्चित मार्ग प्रदान करती है, हमेशा हमें स्वर्ग की ओर इशारा करती है। परमेश्वर अपने पवित्र सबत के दिन स्थायी तौर पर जोर देने के लिए और क्या कर सकता है? हमें बताया गया है, हमें शिष्यों ने सिखाया, हमें अनंत काल तक पृथ्वी पर रखेंगे। स्वयं के लिए पुत्र को हमारे उदाहरण के रूप में भेजा। उन्होंने अपनी आवाज के साथ बोला, उन्होंने अपनी उंगली से लिखा। यशायाह छियासठ बाईस और तेईस में नए आकाश नई पृथ्वी के रूप में जो मैं बनाऊँगा मेरे सामने रहेगा। परमेश्वर कहता है एक सबत से दूसरे सबत में सभी मेरी मानव जाति मेरे सामने उपासना करने आएँगे और प्रभु कहता है कि मैं उस दिन की प्रतीक्षा नहीं करता और नहीं कर सकता। परमेश्वर का योजना हमारे गार्डन में लौटने के लिए रही है। परमेश्वर का मूल खाका डिजाइन, परमेश्वर की आज्ञाओं का पालन करने के लिए मेरा प्रेरणा या मेरी प्रेरणा क्या होनी चाहिए? प्रभु के लिए मेरा प्यार क्या है? यीशु कहता है यूहन्ना चौदह पंद्रह में, यदि तुम मुझसे प्यार करते हो तो मेरी आज्ञा को मानोगे। यदि मेरी आज्ञाकारिता प्रेम से प्रेरित नहीं है तो मेरा सारा परिश्रम सिर्फ विधि परायण मात्र रह जाता है। साप्ताहिक पवित्र विश्राम स्मरण करने का अर्थ हम महान सृष्टिकर्ता परमेश्वर के संतान हैं। जैसा कि हमने पहले प्रकाशित वाक्य में तीन स्वर्गदूतों के संदेशों का अध्ययन किया, हमने देखा कि चेतावनी एक विशेष लोगों को तैयार करने के लिए है जो परमेश्वर की आज्ञाओं के प्रति वफादार और आज्ञाकारी होंगे और यीशु के लौटने पर तैयार रहेंगे। ये ये वो लोग हैं दोस्तों जिनके सिर में परमेश्वर सबका चिन्ह या मोहर लगाया है। चाहे कोई भी हो, अपना फैसला कर लिया है और यीशु के लिए चुन लिए गए हैं। ये लोग परमेश्वर की सभी आज्ञाओं को मानते हैं और यीशु पर विश्वास रखते हैं। वे सच्चाई से इतना प्यार करते हैं कि परमेश्वर के दिन को पवित्र रखने के लिए कुछ भी कर सकते हैं। इस प्यार और समर्पण का एक सुंदर उदाहरण मैंने मेरे क्रू मेंबर ने मेडागास्कर में फिल्माया है। जब समस्याएँ उत्पन्न हुई तो मामा सिसिट और उसके पति ने अपने रविवार चर्च छोड़ दिए। और जब एक दिन उसका पति Adventist World Radio कार्यक्रम सुन रहा था तो सातवें दिन सबत के बारे में जान लिया।
इससे उसे हैरान और परेशान कर दिया, क्योंकि उसने पहले इसे कभी नहीं सुना था। घोषणा करने वाली टीम ने बताया कि उसी शाम को यह कार्यक्रम फिर से शुरू होगा। उसने तुरंत अपनी पत्नी को बताया कि उसने क्या सुना। दोनों पति पत्नी साथ में सावधानी पूर्वक नोट लेते हुए ध्यान से सुने। उनके द्वारा सुने गए Bible वर्स, Bible ग्रंथों से प्रेरित होकर Bible सब चर्च को खोलने के लिए एक गाँव से दूसरे शहर की यात्रा शुरू की। अंत में किसी ने सुझाव दिया कि 45 मील दू, दूर बड़े शहर में जाएँ और बहत्तर किलोमीटर है, वे वहाँ से चलें। कुछ दिनों के चलने के बाद वो एडवेंटिस्ट चर्च में आए और पहली बार अन्य लोगों के साथ सबत उपासना में शामिल शामिल हुए और जब वो शामिल हुए तो बहुत खुश हो गए। कलीसिया के पादरी ने उन्हें एक चर्च की जानकारी दी, उनके गाँव के जो करीब था, लेकिन यह एक पर्वत श्रृंखला पर था और वहाँ पहुँचने में दो दिन लगते थे। दोस्तों, दो दिन लगना बहुत बड़ी बात होती थी। इस थकावट यात्रा को कई बार उन्होंने किया। अंत में फिर घर पर चर्च करने का फैसला किया। भले ही उन्होंने पड़ोसियों से उनका मज़ाक उड़ाया हो, Bible के सच्चे शब्द के कारण जो दृढ़ निश्चय उन्होंने किया, उनके प्यार के कारण मामा सिसिट और उनके पति ने अब तीन चर्च नए विश्वासियों के लिए बनाए हैं। यदि सारी सदियों के लोग सच्चे शब्द का पालन करते, विकासवादी मूर्ति पूजक नहीं होता। हम इस दुनिया के इतिहास के सबसे गंभीर काल में जी रहे हैं दोस्तों। पृथ्वी के हर एक लोगों के चुनाव का एक दिन सबको लेना पड़ेगा। क्या आप जीवित हैं, परमेश्वर की मुहर चाहते हैं? हमारा उद्धार हमारा चुनाव आधारित है। आज ही चुनाव करें कि आप किसकी उपासना करेंगे, क्योंकि परमेश्वर और शैतान दोनों ही आपकी उपासना करना चाहते हैं। शैतान आपको नष्ट करना चाहता है और यीशु आपको बचाना चाहता है। फ्लोरिडा का एक छोटा लड़का अपने घर से के पीछे बड़ी नहर के में तैरने के लिए भागा। फ्लोरिडा का एक छोटा लड़का अपने घर के पीछे बड़ी नहर में तैरने के लिए भागा। मुस्कुराती हुई माँ अपनी रसोई की खिड़की से बाहर देख रही थी। अचानक उसके चेहरे पर नजर घबराहट में बदल गई। एक छोटा लड़का जो कि अपने घर के पीछे नहर में तैरने के लिए जाता है। रसोई में खाना बनाती हुई माँ मुस्कुरा रही होती है और अचानक जब उसकी नजर पड़ती है अपने बेटे पर तो वो घबरा जाती है। जाहिर है कि बहुत बड़ा मगरमच्छ नगर में चला गया था। यह पानी में फिसल गया और अपने बेटे की ओर बढ़ने लगा। वह चिल्लाती हुई बाहर भागी, मगरमच्छ मगरमच्छ, अब तैरना मत। लड़का तुरंत चारों ओर घूम गया, लेकिन जैसे वो वापस आया, किनारे के पास मगरमच्छ के जबड़े उसके पैरों पर लिपट गए और वह उसे वापस पानी में खींचने लगे।
माँ ने अपने बेटे के हाथों को वैसे ही पकड़ लिया जैसे वह फिसल रही थी और उसने इस मगरमच्छ के साथ युद्ध शुरू कर दिया। वो एक तरफ से खींच रहा था और मगरमच्छ दूसरी तरफ से खींच रहा था। कुश्ती की ताकतों द्वारा उसे खटखटाए जाने का वह चिल्लाया, लेकिन तब वो फिर से अपना पैर जमा लेती थी। वो अपने जीवन से लड़ रही, लड़ती रही। एक माँ अपने बेटे के लिए अपने जीवन से लड़ती रही। लड़के ने तड़पते हुए चिल्लाया क्योंकि मगरमच्छ ने उसे एक मौत के रोल में खींचने की कोशिश कर रहा था। उसकी चीख को, उसकी पुकार को, उसके जोर से चीखने की आवाज को सुनकर पड़ोसी किसान वहां आते हैं। उसने अपनी राइफल पकड़ ली, निशाना साधा और मगरमच्छ को गोली मार दी और फिर लड़के को फटे पैर टूट गया। उसकी रिहाई के दिन स्थानीय रिपोर्टर लड़के को पूछा, कैमरे को अपने निशान दिखाओ बेटा, जैसे कि उसने अपने पैरों की ओर इशारा किया। छोटा लड़का बड़े मुस्कुराते हुए कहा, नहीं, यहाँ, यहाँ देखो, मेरी बाह में इन दागों पर, इसे अपनी बाजुओं पर बने निशानों पर इतना गर्व का ये मेरी निशान है, क्योंकि मेरी मामा, मेरी मम्मी ने मुझे मृत्यु से बचाया। दोस्तों, मगरमच्छ आपको नष्ट करना चाहता है। यह छोटा लड़का जो कि नहर में खेलने के लिए जाता है, आज हम भी इस दुनिया में उस मगरमच्छ से खेलने के लिए जाते हैं। आज हमें मगरमच्छ हमारा नष्ट करना चाहता है, हम पे निशान लगाना चाहता है, लेकिन उस मम, उस मम, उस माता के जैसी, उस छोटे बच्चे की मम्मी के जैसे आज प्रभु यीशु मसीह भी हमें ज-, जकड़न करके अपने आप को, हमको पकड़ के रखा है और वो हमेशा के लिए हमारे ऊपर मुहर कर देना चाहता है। तुम में से कितने लोग परमेश्वर का छाप उसके सील को लेना चाहेंगे? दोस्तों, हमें मगरमच्छ के जाल से ब-, अपने आप को बचाना है। मगरमच्छ के जाल से अपने आप को दूर रखना है। उस छोटे के बच्चे के बाजुओं में बने निशानों पर वो जितना गर्व कर रहा था, वैसे भी हमें भी परमेश्वर के काम को अपने जीवन में लाकर गर्व के साथ ये कहना है कि मैं प्रभु यीशु मसीह का बेटा हूं, मैं प्रभु यीशु मसीह की बेटी हूं।
यीशु ने शनिवार को सब्त के दिन कब्र में विश्राम किया और अगले दिन जो सप्ताह का पहला दिन था, यीशु ने उठा। Bible उसे रविवार कहती है। सब्त का पालन करना हमारे लिए बहुत जरूरी है दोस्तों। शैतान परमेश्वर की आज्ञाओं के साथ बदल डालेंगे और परमेश्वर उसे वो वापस लाने के लिए आवश्यकता बताई। हमें जानने की बहुत सख्त जरूरत है कि दस आज्ञा जो सब पालन अनिवार्य बताती है, क्या कभी बदली गई है? जब यीशु परमेश्वर के नियम का अंत करने का इल्जाम लगाया गया तो उसने लूका सोलह सत्रह में स्पष्ट किया, स्वर्ग और पृथ्वी टल जाएंगी परंतु मेरे वचन कभी नहीं टलेंगे। हमारे प्रभु यीशु मसीह के द्वारा परमेश्वर का धन्यवाद हो। इसलिए आप बुद्धि से परमेश्वर की व्यवस्था का पालन करें। सिर मन ध्यान से आप अपने आप को परमेश्वर के समीप लाएं। स्वर्गदूतों ने शैतान के क्रोध को तब तक दबाए रखता है जब तक परमेश्वर के लोगों ने उसके छाप को स्वीकार नहीं कर लेता। दोस्तों, लोग Bible सबत के बारे में सीख रहे हैं, स्वीकार कर रहे हैं, फैसला ले रहे हैं, लेकिन शैतान कभी भी नहीं चाहता कि हम सातवें दिन को विश्राम करें। परमेश्वर यहोवा का विश्राम दिन, सातवां दिन परमेश्वर यहोवा का विश्राम दिन है। इसलिए अपने करीबी दोस्तों की भी बताने बताएं। प्रकाशित वाक्य पांच नौ में Bible कहती है कि आप योग्य हैं, आप मारे गए हैं और हमें अपने खून से परमेश्वर के लिए छुड़ाया है। तो परमेश्वर को हमें क्या अधिकार है कि हम उसकी उपासना करें? वो हमारे सृष्टि करता है। ईश्वर ने अपने लोगों को उसके निर्माण और शक्ति के संकेत मुहर चिन्ह के रूप में क्या प्रदान किया? उस खोई हुई भेड़, उस खोई हुई भेड़ के समान आज आज भी हम खो चुके हैं दोस्तों। उस खोई हुई भेड़ को पाने के बाद उसका मालिक कितना खुश हुआ। आज हम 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 भी जब मिलेंगे तो प्रभु हमसे भी बहुत खुश हो जाएगा। अंत में किसी ने सुझाव दिया कि एक बड़े शहर में जाने की, एडवेंटिस्ट चर्च। जब एडवेंटिस्ट चर्च में वो जाता है तो उसकी बहुत उपासना में जब वो शामिल होता है तो वो बहुत खुश हो जाता है। और आज वो तीन चर्च बनाया है विश्वासियों के लिए। यदि सारी सृष्टि के लोग इस तरह से काम करें तो सचमुच हमारा परमेश्वर हमारे कामों से वो खुश हो जाएगा।
उस छोटे से बच्चे की कहानी जो मैं अभी आपको बताई कि किस तरह से वो छोटा बच्चा उस मगरमच्छ के बाहों में चला जाता है। उस माँ के लिए एक बार के लिए सोचें कि उसकी माँ किस तरीके से घबरा जाती है और उस मगरमच्छ से लड़ाई करती है। आइए हम एक साथ प्रार्थना करें। स्वर्गीय पिता, धन्यवाद के लिए हमारे हाथों को कभी ना जाने देने के लिए संघर्ष करते रहें कि शैतान के मुंह में ना फंसें। यीशु, आपके हाथों में मेरी वजह से आपको जख्म हुआ। हम सब की सच्चाई के लिए शुक्रिया करते हैं जो हम सब साथ मिलकर Bible की भविष्यवाणी में सीखा है। यीशु के अनमोल और सबसे शक्तिशाली नाम में आमीन। दोस्तों, क्या आप सबको पवित्र रखने के लिए निर्णय लेंगे? क्या आप मसीह के आग, परमेश्वर की आज्ञा मानने वाले मसीह बनना चाहेंगे? यदि आप चाहेंगे तो नीचे दिए लिंक पर क्लिक कर और हमें बताएं कि आपने सभी दस आज्ञा को रखने का फैसला किया है। अब हम देख सकते हैं कि जब सब शब्द जब परमेश्वर का एक विश्वास योग्य मुहर है तो बहुत सारे लोग दूसरे दिन को भी सत्य मानते हैं। कल रात आपको कारण जानने के लिए झटका लग सकता है। देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। परमेश्वर आपको आशीष दे और कल Bible भविष्यवाणी पर नकली के लिए कल फिर से एक साथ जुड़ेंगे। ईश्वर का रास्ता चुने। शुभ रात्रि दोस्तों। Thank you.